सुखीपुर गांव में केशव अपनी पत्नी किरण के साथ रहता था। दोनों पति पत्नी गणेश जी के परम भक्त थे और गणेश जी का पूजा करके ही घर से बाहर जाते थे। केशव रोटी, दाल मखनी आदि का एक ढाबा चलाया करता था, लेकिन केशव के रोटी और दाल मखनी की बिक्री ज्यादा नहीं होती थी। सुबह से कोई एक दो ग्राहक ही उसके ढाबे पे खाना खाने आया करते थे।
क्या करूँ, मेरा ढाबा चलता ही नहीं है। एक दो ग्राहक ही आते हैं और वो सामने देखो, सामने वाले ढाबे में कितनी भीड़ लगी रहती है। बाबा का ढाबा, नाम भी सही रखा है उसने। और वो बाबूलाल ग्राहकों को नए नए स्कीम देकर ग्राहकों को अपने ढाबे की ओर बुला लेता है। कभी एक पर एक फ्री कर देता है तो कभी पचास परसेंट की छूट दे देता है और अपने ढाबे के लिए जगह जगह पोस्टर भी लगा रखा है, इसलिए उसका ढाबा ग्राहकों से खचाखच भरा रहता है। देखो कितनी भीड़ है वहाँ, लोगों को बैठने की जगह नहीं है, फिर भी खड़े हैं। जैसे जगह मिलेगी तो बैठ जाएंगे। मैं क्या करूँ, मेरा ढाबा तो चलता ही नहीं है।
केशव सीधा साधा था, उसे ढाबा चलाने नहीं आता था। केशव को कभी समझ नहीं आता कि दोनों एक जैसा खाना बनाते हैं, लेकिन बाबूलाल के ढाबे में हर समय भीड़ क्यों रहती है। केशव के ढाबे में ग्राहक को ना देखकर बाबूलाल जोर जोर से चिल्लाकर केशव की खिल्ली उड़ाया करता था। क्यों केशव भाई, अगर तुम्हारे ढाबे में कोई खाना खाने नहीं आता है तो तुम मेरे ढाबे में आकर खाना खाओ। खाने के साथ साथ मैं तुम्हें काम पर भी रख लूंगा, ज्यादा काम भी नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ लोगों का प्लेट उठाकर साफ कर देना। जितना तुम पूरे महीने में नहीं कमाते हो उससे डबल तनख्वाह दूंगा। क्या बोलते हो, अपने ढाबे को ताला लगा दो। बाबूलाल की बातें सुनकर केशव को बहुत बुरा लगता है और चुपचाप वहां से चला जाता है। पर उसे अपने गणपति बाप्पा पर पूरा भरोसा था, चाहे कुछ भी हो गणपति बाप्पा का पूजा करके ही घर से निकलता था। एक शाम को अपने घर आया तो देखता है कि उसकी बेटी गुड़िया बुखार से तप रही है। गुड़िया की हालत देखकर अपनी पत्नी पर गुस्सा बोलता है,
गुड़िया को इतना बुखार है और तुमने उसे दवा भी नहीं खिलाई।
घर में पैसे होंगे तब ना दवाई खरीद कर लाऊंगी।
हाँ, किरण सही बोल रही है, वो कहाँ से पैसे लाएगी। मैं क्या करूँ, मैं तो कितनी मेहनत से खाना बनाता हूँ, पता नहीं फिर लोग मेरे ढाबे में खाना खाने नहीं आते। सभी ग्राहक उस बाबूलाल के ढाबे में चले जाते हैं और शाम को मेरा सारा खाना बेकार हो जाता है। अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम कहीं से उधार मांग लो।
केशव के कहने पर किरण अपनी जेठानी से कुछ पैसे उधार मांगने के लिए जाती है, लेकिन उसकी जेठानी पैसे देने के बजाय उसे चार बातें सुनाने लगती है।
हे भगवान, बच्ची को दवा देने के भी पैसे नहीं है तुम दोनों के पास, फिर इतना कमाते क्यों हो, पैसे कहाँ चले जाते हैं तुम लोगों के।
आजकल उसका काम ठीक से नहीं चल रहा है।
जब काम चलता ही नहीं है तो काम को छोड़कर दूसरी नौकरी क्यों नहीं पकड़ लेता है, या जानबूझकर पैसे मांगने आ जाती हो? ए जी सुनते हो, किरण आई है, कुछ पैसे मांग रही है।
ये लो, किरण को पैसे दे दो, गुड़िया की तबीयत खराब है।
पैसे तो मिल गए, अब घर चलती हूँ, रास्ते में दवा भी ले लूँगी। अरे ये देखो गणेश भगवान का मंदिर, चलो दर्शन करके घर चली जाऊंगी। हे गणपति बप्पा, बुरे दिन आने पर सभी चार बातें सुनाने लगते हैं, किंतु आप कभी हमारा साथ मत छोड़ना। दिन बीतते चले गए, लेकिन उनके घरों की मुसीबत खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। इतनी मुसीबतों के बाद भी वो रोज गणेश भगवान का पूजा करते थे। उनकी भक्ति देखकर गणेश भगवान स्वयं केशव के सपनों में आते हैं और बोलते हैं, केशव तुम रोज मेरी पूजा करते हो, लेकिन तुमने अपनी दुकान में मेरी स्थापना नहीं की है। तुम अपनी दुकान में मेरी मूर्ति स्थापित करो और रोज लड्डू का भोग लगाओ और जो भी खाना बनाओ मेरा नाम लेकर ही शुरू करो, तुम्हारे सब कष्ट दूर हो जाएंगे। इतने में केशव की नींद खुल जाती है। गणेश भगवान को सपने में देखकर उसे विश्वास ही नहीं होता है। सुबह उठकर वो एक अच्छी सी गणपति की मूर्ति खरीद कर अपनी दुकान में स्थापित करता है और उनकी श्रद्धा भाव से पूजा करता है और लड्डू का भोग भी लगाता है। उसके बाद गणेश भगवान का नाम लेकर दाल मखनी बनाना शुरू करता है। वो बहुत ही भक्ति भाव से खाना बनाने लगता है। केशव के दाल मखनी की खुशबू बाबूलाल के ढाबे पर बैठे ग्राहक तक पहुंचती है और एक एक करके बाबूलाल के सारे ग्राहक केशव के ढाबे पर पहुंच जाते हैं। केशव का पूरा ढाबा ग्राहकों से भर जाता है। लोगों ने जब केशव के ढाबे का खाना खाया तो अपना हाथ चाटते रह गए। खाना बहुत ही स्वादिष्ट था।
अरे इतनी स्वादिष्ट दाल मखनी, मैंने तो पहले कभी ऐसी दाल मखनी नहीं खाई। इसे तो पैक कराकर घर भी ले जाऊंगा। अरे हाँ भाई, सच कह रहे हो, इतने कम पैसों में इतना स्वादिष्ट खाना, मैं तो रोज यहाँ आऊंगा।
केशव के ढाबे की चर्चे हर तरफ होने लगते हैं और दूर दूर से लोग वहां आने लगते हैं खाना खाने के लिए। केशव का एक छोटा सा ढाबा अब एक बड़ा रेस्टोरेंट बन जाता है। बाबूलाल का घमंड भी टूट जाता है और गणपति बप्पा के आशीर्वाद से केशव के दिन पलट जाते हैं। केशव अपने खाने में से कुछ खाना गरीबों को भी बांटने लगता है। इस तरह गणेश भगवान की कृपा से केशव और उसका परिवार खुशी-खुशी रहने लगता है।